आज के वीडियो हम लोग बात कर रहे हैं फ्री कोचिंग स्कीम 2022 के बारे में, जिसे आप फ्री कोचिंग स्कीम 2021 के नाम से भी जानते हैं। आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि 4000 पर मंथ का जो स्टाइपेंड के रूप में कोचिंग क्लास करते हुए मिलने वाला था, साथ ही प्लस आपके जितने भी खर्चे होंगे कोर्स करने के, वो सारे पैसे आपको गवर्नमेंट द्वारा दिए जाते हैं, वो भी चौदह दिन के अंदर अंदर। वो सारी स्कीम के बारे में मैंने पिछली वीडियो में बता दिया था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा हो तो इसी वीडियो के एंड स्क्रीन में दे देंगे, अथवा इस चैनल पर भी आप सर्च कर सकते हैं OBC SC free scheme 2022, वो भी मिल जाएगा। फिलहाल मैं वीडियो के एंड स्क्रीन में वो वीडियो दे दूंगा, वहाँ से आप देख लीजिएगा। सारी योजनाओं के बारे में मैंने वहाँ बता ही दिया था। फिलहाल इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपको सेंटर कहाँ मिलेगा, किस तरह से सेंटर पिछली बार मिले थे, उसकी लिस्ट मुझे मिल गई है, मैं वो आपको दिखाऊंगा। और साथ ही ऑनलाइन क्लासेस भी पिछली बार कराए गए थे और इस बार कराए जाते हैं नहीं, अभी तो मात्र एक विचार का विषय है अथवा प्रतीक्षा का विषय है। आप केवल प्रतीक्षा करिए, क्योंकि 15 जून लास्ट डेट था फॉर्म अप्लाई करने का, जो कि पहले तो 31 मई था, उसे लास्ट में बढ़ा करके एक्सटेंड कर दिया गया और 15 जून 2022 तक फॉर्म भरे गए, जो कि मैंने वीडियो उस पर बनाया ही था एक्सटेंडेड वाला। तो OBC SC के लिए जो क्लासेस चलने वाली हैं, इनका मुझे एक लिस्ट मिला है। लिस्ट में सेंटर मिले हैं और कौन-कौन से सेंटर हैं वो आप देख सकते हैं। साथ ही आप सेंटर चूज़ भी कर सकते हैं अपने हिसाब से, और कभी-कभी तो सेंटर बदलने का भी मौका मिलता है। यदि आप मान लीजिए दिल्ली में रहते हैं और आप लखनऊ के रहने वाले हैं और बाद में किसी कारणवश लखनऊ चले गए, तो वह आप वहाँ से ट्रांसफ़र करा सकते हैं या चेंज करा सकते हैं। उसके भी ऑप्शन दिए गए थे पिछली बार। तो मैं आपको पूरा लिस्ट दिखाता हूँ, फिर बात करता हूँ। यहाँ देख सकते हैं मुझे वो लिस्ट मिली है जो कि 2020-21 की है। फिलहाल अभी तो रिजल्ट नहीं आया है, यानी कि मेरिट लिस्ट नहीं आई है 21-22 वाली। जैसे ही आएगा चैनल के माध्यम से दिखाया जाएगा। तो मुझे लिस्ट मिली है, इसमें फर्स्ट और सेकेंड लिस्ट के साथ साथ जो मोड टू, मोड टू का मतलब होता है जैसे मोड वन में कहीं क्लासेस चल रही थी, यानी कि फिजिकल क्लासेस, ऑनलाइन क्लासेस के अलावा जो ऑफलाइन क्लासेस हैं वो चल रही थी। बाद में ऑनलाइन क्लास भी चलाया गया क्योंकि कोविड को मद्देनजर रखते हुए। इसमें 2000 के आसपास सीटें थीं, अब की जो है 3500 के आसपास सीटें, जो कि मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था, जिसमें फर्स्ट लिस्ट में 1332, सेकंड लिस्ट में छः सौ अड़सठ लोग सिलेक्ट हुए थे। ये पिछली बार का है, मैं बार बार बता रहा हूँ। मैं इसमें क्या दिखाना चाहता हूँ आपको, मैं आपको इसमें दिखाना चाहता हूँ कि कैसे इसमें क्लासेस वगैरह करने के लिए एक ऑप्शन दिए गए थे कि ऑनलाइन क्लासेस कर सकते हैं। देख सकते हैं 10 जून से 10 जुलाई के बीच में एक रखा गया था, उनके पास ऑप्शन दिया गया था, इसके बीच में आप क्लासेस जो है आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं, मतलब आप ऑनलाइन क्लासेस सिलेक्ट कर सकते हैं, कोई भी कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आप दिल्ली में करते हैं दिल्ली में ही करिए, आप बाद में अगर वाराणसी चले गए तो वाराणसी से भी कर सकते हैं। फिलहाल सेंटर रहना चाहिए, तो सेंटर कौन-कौन से वो मैं आपको दिखाने वाला हूँ। यहाँ आप देख सकते हैं कौन-कौन से सेंटर हैं। तो यहाँ पे देख लीजिएगा, नई दिल्ली है, लखनऊ है, लखनऊ उत्तर प्रदेश का ये आपको सेंटर मिल रहा है। फिर जौनपुर है, जौनपुर में भी है। आ, बाकी इंस्टीट्यूट का क्या नाम है वो सामने यहाँ लिख रखा हुआ है, आप देख लीजिएगा। आपको पूरा इसको डाउनलोड करने का, देखने का, शेयर करने का मौका मिलेगा, हम आगे बताएंगे। देखिएगा चंडीगढ़ है, इंदौर है, काफ़ी जगह, करनाल है, आप यहाँ देख सकते हैं श्रीनगर है जम्मू कश्मीर का, फिर लखनऊ का सेंटर है। अलग अलग चीज़ों की अलग अलग क्लासेस चलती है ना, हजरतगंज में है ये, बाकी जयपुर में है, जोधपुर में है, इंदौर, भोपाल, न्यू दिल्ली, जयपुर, चेन्नई, इंदौर, देहरादून, न्यू दिल्ली, न्यू दिल्ली, न्यू दिल्ली, फिर असम है, कश्मीर है, भोपाल है, लखनऊ है दो जगह। बाकी पीएमटी की क्लासेज एक वाली हैं, एक पायनियर फाउंडेशन का है, और भोपाल, मणिपुर, चंडीगढ़, ठीक है। तो ये सारी लिस्ट है। बाकी नीचे भी है कटक यानी कि उड़ीसा वाला, फिर गुजरात है, कर्नाटक, मुंबई, नई दिल्ली, उज्जैन, रतलाम, रतलाम जो है वहीं मध्य प्रदेश में ही पड़ता है, मुंबई, पंजाब, कर्नाटक, बिहार, ठीक है। तो हर एक राज्य में लगभग लगभग सेंटर जो है बनाए गए हैं। यहाँ पे देख सकते हैं। फिर सिरमौर है, सोलान है, सोलान वही सोलान वैली वाला हिमाचल प्रदेश, चंडीगढ़ है, जयपुर है, भोपाल है, शिलोंग है, शिलोंग ये आ, आपके मेघालय की राजधानी मेघालय वाला, अगरतला है। लगभग लगभग सारे इसमें राज्य दिए गए हैं, जो राज्य नहीं है उनके निकट में जो भी राज्य होंगे वहाँ पे ये सेंटर बना हुआ है। तो ये आप देख सकते हैं काफ़ी सारे सेंटर हैं, नाम है। तो इस तरह से आपको जो 2022 वाली लिस्ट आएगी इसी तरह से आपको पूरा का पूरा ये चीज़ डिटेल देखने को मिलेगा। बाकी मैं आपके सारे प्रश्नों के जवाब जो कि आपके एफ ए क्यू होने चाहिए, फ्रिक्वेंट आस्क्ड क्वेश्चन जो होते हैं, उसका भी एक पीडीएफ है, उसको मैं दिखाता हूँ। क्यू एंड ए, जैसा कि आपके कुछ प्रश्न हो सकते हैं, उन प्रश्नों की लिस्ट जो पिछले साल वाली थी उसी के आधार पे आप सेकंड के लिए सोचिएगा। फिलहाल ऑनलाइन के लिए गारंटी नहीं है कि ऑनलाइन क्लासेस चलेंगी, चांस में भी मिल सकता है, ना भी मिले ऐसा भी हो सकता है, लेकिन ऑफलाइन क्लासेस तो चलनी है, पैसे जैसे मिलते हैं वैसे मिलने हैं। और सेकंड मोड के लिए जो पैसे आए थे वो सबके आ चुके हैं, कुछ लोगों के बचे थे उनके भी आ गए हैं, जिनके बैंक या आई एफ एस कोड में दिक्कत थी उनकी भी लिस्ट आ गई है। बाकी वो सब हम बाद में बताएंगे, वो सारी चीज़ों की कोई ज़रूरत नहीं है। फिलहाल मैं दिखाना चाहता हूँ 2022 में जो लोग पहली बार इसको देख रहे हैं या जान रहे हैं उन्हें किस तरह का लिस्ट देखने को मिलेगा, किस तरह की जानकारी देखने को मिलेगी, वही मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ। तो इस तरह से आपको पूरा का पूरा डिटेल देखने को मिलेगा और आपको सेंटर्स मैंने दिखाई दिए, इस तरह से आपको सेंटर मिलेंगे। तो फिलहाल जैसे ही मेरिट लिस्ट आती है आपको चैनल के माध्यम से ज़रूर दिखाया जाएगा। तो फिलहाल सोशल मीडिया पे भी अफवाह चल रही थी कि फ्री कोचिंग स्कीम 2022 की लिस्ट आ चुकी है, काफ़ी लोग सोशल मीडिया पे दिखा भी रहे थे। एक दो जन ने मुझे मेल भी करा था, सर क्या फ्री कोचिंग स्कीम वाली आ गई क्या लिस्ट? तो मैं वेबसाइट पे जाके देखा, वहाँ ऐसा कुछ भी नहीं है। फिलहाल अभी दोपहर के बारह बजे के पहले वेबसाइट थोड़ा डिस्टर्ब चल रहा था, वहाँ मेंटेनेंस लिख रहा था, दो बजे बाद सही होगा। फिलहाल वो ऑलरेडी सही हो चुका है और शायद उस पर कुछ अपडेशन किए जा रहे हैं और जल्द ही जैसे ही लिस्ट जारी होती है आपको चैनल के माध्यम से 2022 वाला दिखाया जाएगा। 2022 के अलावा 21 का मैंने दिखाया, उसका मेन पर्पज़ था आप लोग सेंटर्स पूछ रहे थे, जो कि मुझे पता नहीं था सेंटर्स कहाँ कहाँ मिलेंगे, जो कि मुझे अभी ऑफिशियली पता चल गया है। तो इसी तरह सेंटर मिलेंगे, हो सकता है मे बी सेंटर्स और बड़े भी, तो आपको सहूलियत के अनुसार जो भी लिस्ट में आएगा आपको चैनल के माध्यम से दिखाया जाएगा। जैसे ही इसका रिजल्ट आता है, फिलहाल अभी कंफर्म नहीं है ऑफिशियली कब तक आएगा, लेकिन अब बहुत देर हो गया है, कभी भी आ सकता है, एक दो दिन, चार दिन, पाँच दिन में, जब भी, मतलब इसी वीक में ज़्यादा चांस है कि आपके फ्री कोचिंग स्कीम 2022 वाली लिस्ट आ जाए और आपको चैनल के माध्यम से दिखाया जाएगा।
और ये सारी लिस्ट अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं, देखना चाहते हैं, शेयर करना चाहते हैं तो आप मेरे वेबसाइट पे चले जाइएगा। मेरे वेबसाइट तक कैसे पहुँचे वीडियो के लास्ट में सुन लीजिएगा। कुछ पूछना हो कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। अभी के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।
मेरे वेबसाइट पर आने के लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले आप गूगल के सर्च बॉक्स में आ जाएंगे और यहाँ आपको टाइप करना है 2012 सरकारी नौकरी बिना किसी स्पेस के, स्पेलिंग वगैरह ध्यान से देख लीजिए। इसके बाद आपको इंटर कर देना है, यानी कि सर्च पर क्लिक कर देना है और सबसे पहला पहला लिंक मेरे वेबसाइट का आपको मिल जाएगा, जिससे इस पर आपको क्लिक करना होगा और जैसे उस पर क्लिक करेंगे मेरे ऑफिशियल वेबसाइट पर आप पहुँच जाएंगे।